अस्सलाम वालेकुम friends, the civil engineer PK में खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक है how to calculate cement sand bricks quantity in one cubic metre. तो ये आज इसका मैं सिंपल सा जो है ना इसका Quantities Bricks की भी निकालते हैं। तो आपको पता है कि स्टैंडर्ड साइज़ ऑफ brick जो है वो होती है 19 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर, 9 सेंटीमीटर। इसको मॉडुलर brick भी कहते हैं। तो इसकी ये है, इसको अगर हम मीटर्स में लेके जाएं तो ये हमारा हो गया डिवाइड, एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, इसको 100 से डिवाइड किया तो ये आ गया 0.19 मल्टीप्लाई 0.09, 0.09 is equal to कितना हो गया 0.001539। यह हमारा इसकी वॉल्यूम आ गया एक brick का। अब volume of brick with mortar जो है उसमें आपको पता है कि जो मसाला होता है या mortar होता है वो एक सेंटीमीटर की उसकी थिकनेस होती है। तो अगर उसे हम लेके जाएं विद mortar तो वही 19 में एक सेंटी जमा किया तो ये 20 सेंटी हो गया, 9 में एक सेंटी प्लस किया तो 10 हो गया, ये 9 में फिर प्लस किया तो ये हो गया। तो इसको अगर हम मीटर्स में लेके जाएं डिवाइडेड बाई 100 करें इसे डिवाइडेड बाई 100 तो ये पॉइंट टू आ गया, फिर ये पॉइंट वन आ गया, ये पॉइंट वन आ गया, इसकी टोटल Quantity निकल आई 0.00200। हमारा एरिया आ गया 1 metre multiply 1 metre multiply 1 metre is equal to 1 cubic metre. ये हमारा एरिया आ गया। Bricks निकालनी है। Bricks के लिए क्या है कि हमारा वॉल्यूम जो है एक cubic metre divided by हमारा ये volume of one brick 0.00200 divide करेंगे तो ये आपका पास आ जाएंगी 500 Bricks. ये तो हो गया हमारा 500 Bricks निकल आई। अब निकालना है हमने mortar. Mortar, mortar कैसे निकलेगा? इसका सिंपल है कि हमारे पास volume of one brick without mortar मौजूद है। तो हम क्या करेंगे, इसका volume of one brick without mortar multiply कितनी Bricks निकली 500, 500 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा 0.02305 cubic metre. अब आपको पता है कि फैक्टर जो है, फैक्टर वो हमारा जो ये हमारा आया है wet, wet material, wet mortar.
अब फैक्टर क्या है, आपको पता है कि तैंतीस परसेंट जो है उसको टोटल wet mortar का इंक्रीज़ करना ये फैक्टर है। तो कंक्रीट जो है उसमें 54 परसेंट इंक्रीज़ करते हैं, इसमें 33 परसेंट इंक्रीज़ करते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि टोटल जो है zero point zero two three zero five multiply one point three three. Simple दूसरा तरीका ये कर लेते हैं, zero point zero two three zero five multiply thirty three divided by hundred, तो ये निकलेगा zero point zero seven six zero six plus zero point zero two three zero five. अब जब इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो ये निकलेगा zero point zero two three zero five multiply one point three three is equal to this one. और इसी तरह अगर इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो इसकी भी कैलकुलेशन जो है वो सेम होगी, zero point zero three zero six. ये हमारा टोटल निकल आया dry mortar. अब हम निकालेंगे cement. इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होती है ratio क्या है हमारी cement sand की। हम यहाँ रखते हैं एक निस्बत चार। अब ये एक क्या है, ये अक्सर कंफ्यूजन होती है कि जी इसमें cement कौन सा है, sand कौन सा है। तो ये याद रखिएगा कि हमेशा जो है फ़ाइन टू कोर्स की तरफ जाते हैं। फ़ाइन का मतलब है कि जितना बारीक होगा, तो सबसे बारीक क्या होता है इसमें हमारा cement होता है, वो उसको पहले नंबर पर रखते हैं, उससे मोटी रेत होती है, ये रेत रखते हैं। तीसरे नंबर के अगर हम कंक्रीट तैयार कर रहे हैं तो वो एग्रीगेट होता है, वो सबसे मोटा होता है, तो वो उसकी ratio आगे आ जाती है। तो ये याद रखें कि फाइनर टू कोर्स साइड पे जाते हैं। अब cement निकालना है तो इसका सम, सम कितना बना इसका, one plus four is equal to five. अब cement निकालने के लिए हमारे पास टोटल जो mortar है वो कितना है, zero point three zero six multiply cement कितना है हमारा, एक हिस्सा, तो इसको डिवाइडेड बाय सम ऑफ जो ratio आया है उस पर डिवाइड करेंगे हम, तो ये हमारा निकल आएगा point zero six one two cubic metre. अब इसे हमने लेके जाना है केजी में। Cement की डेंसिटी कितनी होती है, चौदह सौ चालीस केजी पर मीटर क्यूब।
अब इसको, इसकी जो cement हमारा cubic metre में आया है, इसको इससे, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा मल्टीप्लाई चौदह सौ, सॉरी यहाँ नहीं लिखना था, मल्टीप्लाई यहाँ कर देते हैं। Zero point zero six one two multiply चौदह सौ चालीस is equal to eighty eight point one two eight K G. अब अगर इसे हमने बैग्स में निकालना है तो आपको पता है कि एक बैग में one bag is equal to fifty K G होता है। तो इसको हम eight eight point one two eight divided by fifty, तो ये हमारा आ जाएगा one point seven six bag. अब हमारा bricks निकल आई, उसके बाद हमारा cement निकल आया और बैग्स भी निकल आए। अब रह गई हमारी sand. अब sand का भी यही सेम फार्मूला हम करेंगे कि टोटल हमारा जो ड्राई मटेरियल है zero point three zero six multiply हमारे sand का कितने हिस्से हैं, चार, तो ये चार से मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे सम ऑफ ratio, वो कितनी थी हमारी, ये पाँच, पाँच के साथ हमने इसको डिवाइड किया तो ये हमारा निकल आया टू डबल फोर एट। तो ये हमारा निकल आया zero point two double four eight. अब ये क्या निकला है, cubic metre. अब हमने इसे लेके जाना है फुटों में, zero point two double four eight multiply पैंतीस शरिया तीन वन फोर सेवन। अब ये क्या है, ये है हमारा एक cubic metre में इतने पैंतीस शरिया तीन सौ चौदह हमारे क्यूबिक फिट होते हैं। तो अब ये इसको हम करेंगे तो इसकी आ गई जनाब हमारी sand eight point six four, eight point six four five cubic feet.
अब ये sand भी आ गई हमारी, cement भी आ गया, bricks भी आ गई। अब हमने इसको चेक करना है कि ये हमारा mortar जो है ये ठीक निकला है। तो, तो इसके लिए क्या करेंगे हम कि जो हमारी cement की quantity आई थी वो आई थी हमारा zero point zero six one two plus sand की कितनी आई हमारी zero point two double four eight. इसको अगर हम जमा करेंगे तो हमारी टोटल quantity जो है वो आएगी ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो सिक्स। तो ये हमारी ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो सिक्स और जो हमारी टोटल आई थी ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो सिक्स वो मैच कर गई। इसका मतलब है ये हमारा mortar जो है वो बिल्कुल ठीक निकला है। दूसरा इसमें होता है वाटर cement ratio, बाज़ जगह गिवन होती है, दी होती है, लेकिन जो साइट ऑब्जर्वेशन की गई है वहाँ से पता चलता है कि जो हमारी वाटर जो है वो ज़्यादातर इस्तेमाल होता है बीस से चौबीस के जी के दरमियान। बीस से चौबीस के जी नहीं, लीटर, लीटर के दरमियान। अब ये बीस क्यों है और चौबीस क्यों है तो वेदर डिपेंड करता है। अगर मौसम गर्म हो, समर हो तो ट्वेंटी फोर लीटर, और अगर मौसम नॉर्मल हो तो ये ट्वेंटी लीटर तक। ये ऑब्ज़र्वेशन है। तो जो साइट पे हम अक्सर mortar बनाते थे तो उसमें जो है वो इसी लिमिट में बनाते, बाकी जो है वो कंडीशन के हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये था हमारा टॉपिक जो how to calculate cement sand bricks quantity in one cubic metre. उसमें हमने bricks भी निकाल ली पाँच सौ, उसमें हमने mortar भी निकाला, उसके बाद हमने cement निकाला, उसके बाद हमने sand निकाली, उसके बाद उसको हमने रीचेक किया। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर किया करें ताकि जो है उनको भी ये कॉन्सेप्ट जो है वो थोड़ा क्लियर हो। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।